इस वीडियो में हम एनालाइज कर रहे हैं बैंक निफ्टी के चार्ट को। पाँच मिनट के कैंडल फ्रेम में ये चार्ट जो है आज का बाईस फरवरी 2023 का चार्ट हमारे सामने है। और घटा कुछ ऐसा है जानकारी होगी अच्छे से। आज जो है मार्केट बुरी तरह से जो है क्रैश हुआ है और काफ़ी बड़ी गिरावट जो है आज के दिन जो है मार्केट में हमें देखने को मिली है। निफ्टी बैंक की बात करें तो निफ्टी बैंक में भी जो है काफ़ी बड़ा क्रैश जो है हमें आज के दिन देखने को मिला है। तो यहाँ पे क्या हुआ है, ये बेसिकली वीडियो उनके लिए है। ये हम चार्ट की स्टडी कर रहे हैं जो लोग ट्रेडिंग करते हैं उनके लिए। तो यहाँ पे क्या था, पूरे जो ग्लोबल सेंटीमेंट थे वो जो थे निगेटिव थे। यहाँ पे क्या था, यूएस की जो मार्केट थी, यूएस की मार्केट दो दो परसेंट तक डाउन थी। एशियन मार्केट जो थी वो भी डाउन थी, यानी कि जो, जो भी सारी मार्केट थी, यूरोपियन मार्केट वो डाउन थी। पूरी जो ग्लोबल सिचुएशन थी वो पूरी निगेटिव थी। तो यहाँ पे होना यह था कि जो इंडियन मार्केट है उनको भी निगेटिव ओपन होना था और निगेटिव ही रहना था। क्यों? क्योंकि ग्लोबली ही पूरा जो सेंटीमेंट थे वो सारे के सारे निगेटिव थे। अभी यहाँ पे हुआ क्या, मार्केट ओपन हुआ। ओपन होने के बाद जो है हमें देखने को मिला कि मार्केट जो है सीधे सीधे जो है नीचे की तरफ हमें भागता हुआ दिखाई दिया। तो यहाँ पे क्या था, यहाँ पे जो था कि या तो आप जो पुट ऑप्शन होता है, दो होते हैं ऑप्शन, पुट ऑप्शन या फिर कॉल ऑप्शन। तो पुट ऑप्शन वो होता है जो कि मार्केट गिरता है तब वो ऊपर जाता है, और कॉल ऑप्शन वो होता है जब मार्केट ऊपर जाता है तब वो ऊपर जाता है, यानी कि पुट उल्टा चलता है और कॉल जो है वो सीधा सीधा स्टॉक की तरह से काम करता है। तो यहाँ पे क्या था, यहाँ पे कोई भी आपको एक पुट उठा के निफ्टी बैंक का खरीदना था क्योंकि मार्केट जो है नीचे जा रहा था और कंटिन्यूसली नीचे की तरफ जो है जा रहा था। आज के दिन जो है मैंने भी बैंक निफ्टी में जो है ट्रेड किया। हालांकि मेरे टारगेट छोटे थे क्योंकि मैं भी एक लर्नर की तरह जो है अभी निफ्टी में जो है ट्रेड करता हूँ, बैंक निफ्टी में ट्रेड करता हूँ। तो मेरे टारगेट जो थे छोटे थे, इसलिए जो है मैंने अपना जो है चालीस पैंतालीस पॉइंट का पॉइंट निकाल के जो है मैंने वहाँ से जो है क्या किया, उसको एग्जिट अपना कर दिया था। तो यहाँ पे देखें अगर तो चालीस हज़ार पाँच सौ के आसपास की जो थी ओपनिंग थी मार्केट में, और वहाँ से जो है कंटिन्यूसली गिरावट हमें देखने को मिली और 500 पॉइंट लगभग की गिरावट या फिर उससे ज़्यादा की हमें जो है आज के दिन मार्केट में देखने को मिली है। मार्केट जो है काफ़ी समय के बाद हमें जो है कंटिन्यूसली एक दिशा में निफ्टी बैंक जो है हमें देखने को मिला है। थोड़ा सा एक मूवमेंट जो है हमें देखने को मिला था ऊपर की तरफ, लेकिन वो भी वापस से हमें रिवर्स होता हुआ देखने को मिला है। तो ये वो चालीस हज़ार पाँच सौ का जो पुट है उसका ये चार्ट है, और मैं कहूँ तो मैंने अर्ली मॉर्निंग में ही इसको बाई किया था, वन नाइन्टी पे मैंने इसको बाई किया था यहाँ पे, और मैंने जो है टू थर्टी फाइव पे जो है मैंने अपना जो है एग्जिट कर दिया था। नौ तीस, नौ पैंतीस तक मैं जो है एग्जिट कर चुका था। उसके अलावा मैंने जो है कोई ट्रेड यहाँ पे नहीं ली थी। मुझे पूरी पूरी जानकारी थी, मुझे पूरी संभावना थी कि आज जो है जो मैंने वन नाइन्टी पे बाई किया था वो जो है डबल से ज़्यादा का जो है प्रीमियम उसका हो जाएगा मार्केट के एंड तक, और हुआ भी वही।
आप अगर देखें इसको तो ये जो है छः सौ रुपये, छः सौ सोलह रुपये का इसने जो है अपना हाई लगाया आज के दिन और जो है क्लोज हुआ है पाँच सौ पंद्रह रुपये के आसपास। तो यहाँ पे अगर मैं चाहता तो मैं ट्रायलिंग स्टॉप लॉस लगा के इसमें कंटिन्यू कर सकता था, लेकिन आ, मैंने जो है वहाँ से एग्जिट करना सही समझा क्योंकि मैं जो है अभी लर्नर हूँ, मैं सीख रहा हूँ और बेसिकली मैं जो है पेपर ट्रेडिंग का भी सहारा ले रहा हूँ अभी के समय में। तो मैं जो है ज़्यादा बड़े टारगेट अभी के समय में, क्योंकि एक मेंटेलिटी जिस तरह की होती है जब भी आप ट्रेड करते हो निफ्टी में या बैंक निफ्टी में या किसी भी दूसरे ऑप्शंस में, तो साइकोलॉजिकल प्रेशर जो है बहुत होता है, मेंटली प्रेशर आप पे बहुत ज़्यादा प्रेशराइज हो जाते हो। और वहाँ पे होता क्या है, जब भी मान लीजिए मैंने ही, मैं बताऊँ, मैंने एक सौ नब्बे पे बाई किया, मेरा टारगेट जो था चालीस पॉइंट या पचास पॉइंट या स्टार्टिंग में मेरा जो टारगेट था वो मेरा एस एल ट्रायल करने का था। वही जब जो है एक सौ नब्बे से मेरा जो ये प्रीमियम था, मैंने जो बाई किया दो सौ तीस रुपये तक पहुंच गया था और दो सौ तीस से वापस जो ये एक सौ पिचासी रुपये पे एक बार को आ गया था। तो वहाँ पे क्या है, क्योंकि मैं भी लर्नर हूँ, मैं भी कोई एक्सपर्ट नहीं हूँ इस मामले में, तो साइकोलॉजी को अपने यानी कि खुद को कंट्रोल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। पेशेंस रखना जो है इसमें बहुत ज़्यादा ज़रूरी जो है अभी के समय में, मतलब इसमें जो है बैंक निफ्टी में हो जाता है। तो जब ये एक सौ पिचासी पे आ गया और एक सौ पिचासी से जैसे ही ये वापस दो सौ तीस, दो सौ पैंतीस पे गया, तो मैंने क्या किया, मैंने सीधे सीधे एग्जिट कर दिया कि अब भाई कुछ भी होता रहे मुझे मतलब नहीं है। मैंने जो है अपने पैंतालीस पॉइंट निकाल लिए हैं, जो कि मेरा टारगेट था। मेरा स्टार्टिंग से ही जो टारगेट था वो मेरा 45 पॉइंट्स का था, तो मैंने अपना जो है टारगेट निकाल लिया मैं, और मैं जो है अपना यहाँ से लेके पैंतालीस पॉइंट निकाल के जो है आराम के साथ इसमें बैठ गया। हालांकि मुझे जो है पूरी जानकारी थी कि ये ऊपर जाएगा और ये ऊपर गया भी, मार्केट कंटिन्यूसली लगातार हमें एक दिशा में गिरावट देखने को मिली। तो जहाँ तक मैंने जो चीज़ें सीखी हैं वही मैं बता रहा हूँ कि आप जो है हैचिंग भी कर सकते हैं, उसमें आपके टारगेट छोटे होते हैं, वो जल्दी अचीव हो जाते हैं। और अगर आप आ, मतलब आप जो है लंबी पोजीशन बना के रखते हैं, आ, कहने का मतलब ये है आपने सुबह बाई किया और आप सोचते हैं कि भाई शाम तक मैं उसको होल्ड करूँ, तो वहाँ पे क्या होता है कि अगर मार्केट वोलेटाइल होता है, ट्रेंड अगर रिवर्सल होता है, तो वहाँ पे आपका जो भी प्रॉफिट होता है वो प्रॉफिट आपका जो है कम होता जाता है। हालांकि वहीं पे मोटा पैसा बनता है, वहीं पे जो है मोटी कमाई होती है, क्योंकि आप जब भी कोई ऑप्शन बाई करेंगे, जैसे आपने 200 पे कोई जो है बाई किया तो आप एसएल कितनी लगाएंगे, एक सौ साठ रुपये की आप एसएल लगा के चलेंगे। बेसिकली सभी लोग एक हज़ार रुपये की एसएल लगा के चलते हैं। एक सौ साठ की आपने एसएल लगाई और आप जो है दो सौ पचास का आपने टारगेट रखा। टारगेट आपका अचीव होते रहें तो तो अच्छा है, किसी वजह से टारगेट अचीव ना हो और आपकी एसएल जो है हिट होती रहे, तो वहाँ पे जो है वही लोग रिपर रिकवर कर पाते हैं जिनके जो है टारगेट बड़े होते हैं। फॉर एग्जांपल किसी ने जो है 200 पे बाई किया और 200 से वो 250 पे पहुँच गया तो उसने अपनी जो एसएल है, अपनी, उसने अपनी एसएल को जो है कॉस्ट पे लगा दिया। 250 से फिर 300 पहुँच गया तो उसने अपनी एसएल को 250 पे लगा दिया, फिर वो साढ़े तीन सौ पहुँच गया तो उसने अपनी एसएल को जो है 300 पे लगा दिया। और ऐसे में होगा भी ये कि आपकी जो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस है वो कहीं ना कहीं किसी भी पॉइंट पे 300 पे हिट हो सकती है, 250 पे भी हिट हो सकती है, या कॉस्ट पे भी आपको कभी-कभी एग्जिट करना पड़ सकता है। लेकिन जो मोटी कमाई होती है वो मोटी कमाई उसी में होती है जब आप लंबी पोजीशन निफ्टी में, बैंक निफ्टी में बना के चलें। जो आपने ट्रेड लिया है अगर वो ट्रेड आपके फेवर में जा रहा है तो उसको आप कंटिन्यूसली रखें, उसको आपको से, उसको आप सेल ना करें। मैं अभी फ़िलहाल जो है एक ही लोट में काम करता हूँ तो मुझे जो है इसलिए एग्जिट करना पड़ा। अगर मैं, मैं भी अगर दो लोट में काम करता तो मैं जो है एक को एग्जिट करता पैंतालीस पचास पॉइंट के आसपास और दूसरे को मैं कंटिन्यूसली रखता डबल के लिए। तो अभी मैं एक लोट में काम कर रहा हूँ तो इसलिए जो है मेरे टारगेट जो है छोटे रह रहे हैं। और मैं जो है ये भी सीखने की कोशिश कर रहा हूँ कि कहाँ मैं मिस्टेक कर रहा हूँ और कहाँ मैं जो है सही जा रहा हूँ। तो वही है, इस चार्ट में हमें सीधे सीधे देखने को मिला। चार्ट जो था निफ्टी का, बैंक, बैंक निफ्टी का, तो ये एक न्यूज बेस एक जो थी वो थी हमारी स्ट्रेटजी थी, क्योंकि हमें पता था कि पूरे ही मार्केट जो है, यानी कि जो भी वर्ल्ड वाइड जो सिचुएशन है स्टॉक मार्केट में वो निगेटिव रहने वाली है, तो हमारे मार्केट भी पिटेगा। ऐसा नहीं है कि हमारा मार्केट नहीं पिटेगा कि भाई अमेरिका में अगर गिरावट है तो हमारे मार्केट में भी गिरावट होगी, भले ही थोड़ी कम गिरावट हो लेकिन गिरावट ज़रूर होगी। तो न्यूज़ बेस्ड ये मेरी जो स्ट्रेटजी थी आज की, पुट को बाई जैसे ही मार्केट खुला मैंने जो है पुट को बाई किया और मैंने जो है अपने टारगेट को वहाँ पे अचीव किया। तो कभी भी जब भी ट्रेडिंग करें आप या कोई भी करें तो न्यूज़ का काफ़ी ज़्यादा योगदान हो जाता है। आँख बंद करके कॉल को बाई करने का, पुट को बाई करने का या कॉल को सेल, पुट को सेल करने का कोई मतलब नहीं होता। अंदाज़ मत लगाइए, जब भी मार्केट आपको जिस दिशा में लेके जाए उस दिशा में चलिए। अगर यहाँ पे आपको लग रहा है कि मार्केट सीधे सीधे नीचे जा रहा है और कोई अगर बेवकूफ़ यहाँ पे कॉल ऑप्शन अगर खरीद के बैठ जाता है तो उसकी अगर ट्रेल, उसकी अगर स्टॉप लॉस हिट नहीं होगी, उसको अगर नुकसान नहीं होगा तो क्या होगा? ये इतने छोटे मूवमेंट से कुछ नहीं होता बैंक निफ्टी में। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे तो आपका जो है टारगेट भी इतने छोटे उसमें टारगेट ही आपके अचीव नहीं हो पाते हैं। एक्सपायरी वाले दिन की बात दूसरी है कि एक्सपायरी वाले दिन जो है इतने छोटे मूवमेंट से जो प्रीमियम है वो डबल हो जाता है, लेकिन जो है और किसी नॉर्मल डेज में जो है इस तरह से जो है काम नहीं होता है। बाकी कल क्या सिचुएशन रहती है मार्केट में, पिछले ये पूरा वीक अगर हम देखें तो तीन के तीन दिन जो है मार्केट निगेटिव ही रहा है। तो कल के दिन हम देखते हैं कल के दिन क्या सिचुएशन रहती है। तब तक के लिए happy trading, best of luck.